Hlo dosto, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हमारे चैनल में उत्तराखंड की निःशुल्क सीरीज चल रही है जिसमें कि आपको कम्पलीट कोर्स कराया जा रहा है। तो दोस्तों हमारी उत्तराखण्ड जिला सीरीज चल रही थी। उत्तराखण्ड जिला सीरीज में हम लोग अध्ययन कर रहे थे चंपावत जनपद का। तो चंपावत जनपद का पहला पार्ट हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, आज ये हमारा सेकंड पार्ट होने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए सबसे पहले हम लोग अध्ययन कर लेते हैं चंपावत जनपद में जो मंदिर है उनके बारे में। सबसे पहले आता है पूर्णागिरी मंदिर। देखिए ये बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है पूर्णागिरी मंदिर। कई बार दोस्तों एग्जाम आ भी चुका है कि पूर्णागिरी मंदिर राज्य के किस जनपद में है, तो चंपावत जनपद में है। अगर आपसे पूछ ले कि पूर्णागिरी जो मंदिर है वो किस शिखर पर है, तो अन्नपूर्णा शिखर पर है। कौन सा मंदिर? पूर्णागिरी मंदिर। और देखिए देश में स्थित 108 शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ पूर्णागिरी मंदिर भी है। जो देश में 108 शक्तिपीठ हैं उन्हीं 108 शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ पूर्णागिरी मंदिर भी है। और इम्पोर्टेंट है, कई बार दोस्तों एग्जाम में आ भी चुका है। यहाँ सती जी की नाभि का अंग गिरा था। कहाँ पर? जहाँ पर पूर्णागिरी मंदिर है वर्तमान में, टॉप पहाड़ी पे बिल्कुल, वहाँ पर सती जी का नाभि अंग गिरा था। उसके बाद देखिए अगला आता है बालेश्वर महादेव मंदिर। कहाँ पर है? चंपावत में, इंपॉर्टेंट है। देखिए इसका निर्माण बारह सौ बहत्तर ईस्वी में चंद राजाओं ने करवाया था। किसका? बालेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण बारह सौ बहत्तर ईस्वी में चंद राजाओं ने करवाया था। अब देखिए ये बालेश्वर मंदिर कौन सा है? पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको क्या पढ़ाया था, एक हथिया नौला आपको पढ़ाया था। तो मैंने आपको वहाँ पर पूरी कहानी आपको समझाई थी कि सबसे पहले क्या होता है कि चंद्र राजा आदेश देते हैं एक मंदिर बनाने का, एक बालेश्वर महादेव मंदिर, उसको कौन बना बनाएगा? जगन्नाथ मिस्त्री। तो जगन्नाथ मिस्त्री जब बालेश्वर मंदिर बनाएगा तो जो चंद्र राजा थे वो बहुत खुश हो जाते हैं कि इतनी अद्भुत कलाकृति जो यहाँ पर देखने को मिली है, ऐसी कलाकृति का अन्य जगह प्रचार प्रसार ना हो। वो लोग क्या करते हैं, जगन्नाथ मिस्त्री के हाथ काट देते हैं। बाद में जो जगन्नाथ मिस्त्री होते हैं वो चंद्र राजाओं के घमंड को तोड़ने के लिए एक उससे भी सुंदर कलाकृति यानी कि एक हथिया नौला का निर्माण करते हैं। तो इस प्रकार से कहानी सब मैं आपको पिछली वाली वीडियो में बता चुका हूँ। तो बालेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण कौन करेंगे, मतलब हो, होगा तो चंद्रराज, जब चंद्र राजा होंगे उन्हीं के काल में इसका निर्माण होगा, लेकिन मिस्त्री कौन रहेगा? इसमें जगन्नाथ मिस्त्री का अहम रोल रहा था, क्योंकि जो ये बालेश्वर महादेव मंदिर है, क्योंकि जगन्नाथ मिस्त्री के इसमें हाथ काट दिए थे, तो इसलिए ये जगन्नाथ मिस्त्री यहाँ पर नाम इंपॉर्टेंट रहेगा। फिर देखिए यह मंदिर शिल्प कला की दृष्टि से जिले का सर्वोत्कृष्ट मंदिर है। अगर आपसे पूछ ले कि चंपावत जनपद का शिल्प कला की दृष्टि से, यानी कि प्राचीन मंदिरों की हम लोग बात कर रहे हैं, क्योंकि देखिए अधिकांश जो एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं प्राचीन मंदिरों से ही पूछे जाते हैं। तो जो बालेश्वर महादेव मंदिर रहेगा ये शिल्प शिल्प कला की दृष्टि से चंपावत जनपद का सर्वोत्कृष्ट मंदिर रहेगा। जीर्णोद्धार किसने करवाया था? तो उद्यान चंद्र ने इसका जीर्णोद्धार करवाया था। और देखिए उद्यान चंद्र क्राचल्य देव बारह सौ तेईस ईस्वी का और देसर देव और ज्ञानचंद के यहाँ पर लेख उत्कीर्ण हमको मिलते हैं। कहाँ पर? बालेश्वर मंदिर में। जो बालेश्वर महादेव मंदिर है इसमें ही उद्यान चंद्र और क्राचल्य देव का बारह सौ तेईस ईस्वी का और देसर देव और, और किसका ज्ञानचंद के यहाँ पर हमको जो लेख हैं वो उत्कीर्ण हमको मिलते हैं।
ये देखिए यहाँ पर से आप लोग क्या करेंगे, देसट देव यहाँ पर से काट देना, मुझे लगता है थोड़ा मिस्टेक से लिख दिया गया है। उद्यान चंद, क्राचल देव और ज्ञानचंद आप लोग याद रखना, देसट देव आप लोग हटा देना। वैसे वैसे एग्जाम में ये क्वेश्चन बनेगा नहीं, फिर भी आप लोग उद्यानचंद, क्राचल देव और ज्ञानचंद याद रखना, देसट देव यहाँ पर से हटा देना। बाद में देखिए क्या होता है, राष्ट्रीय धरोहर इसको घोषित किया गया था उन्नीस सौ बावन में। जो बालेश्वर महादेव मंदिर रहेगा इसको राष्ट्रीय धरोहर कब घोषित किया गया था, ये किया गया था उन्नीस सौ बावन में। और जो पूर्णागिरी मंदिर है, जो यहाँ पर चंपावत जनपद में जो मेले लगते हैं, तो पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था पूर्णागिरी मंदिर में मेला भी लगता है, चैत्र नवरात्र को वहाँ मेला लगता है और तीस से चालीस दिनों के बीच में यह मेला चलता रहता है, तो काफ़ी लंबे टाइम तक यह मेला लगता है। तो चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। फिर देखिए अगला आता है मानेश्वर मंदिर। देखिए मानेश्वर मंदिर कहाँ पर है, चंपावत में, और इसको निर्भय चंद्र ने बनाया था, चंद्र राजा निर्भय चंद्र ने इसको बनाया था। मानेश्वर मंदिर कहाँ पर रहेगा, चंपावत में। चंपावत में सप्तेश्वर मंदिर हैं, देखिए कौन कौन से, बालेश्वर, डिप्टेश्वर, क्रांतेश्वर, ताड़केश्वर। ताड़केश्वर मंदिर एक पौड़ी में भी है, एक ताड़केश्वर मंदिर कहाँ पर है, एक पौड़ी में भी है, और एक ताड़केश्वर मंदिर चंपावत जनपद में भी आता है। उसके बाद देखिए ऋषेश्वर मंदिर, घटकेश्वर और मानेश्वर, ये सारे कहाँ हो जाएंगे, चंपावत की सप्तेश्वर मंदिर है ये। अगर आपसे एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ ले कि सप्तेश्वर मंदिर कहाँ है, तो आपका, या सप्तेश्वर का मंदिर कहाँ पर है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, चंपावत जनपद में। अगर आपसे ये पूछ ले, सारे वैसे महत्वपूर्ण हैं, बालेश्वर, डिप्टेश्वर, क्रांतेश्वर, ताड़केश्वर। ताड़केश्वर देखिए पौड़ी और चंपावत दोनों जनपद में आएगा, ऋषेश्वर, घटकेश्वर और मानेश्वर सभी कहाँ पर हो जाएंगे, चंपावत जनपद में। इन सात मंदिरों में बालेश्वर का मंदिर सब, सबसे प्रमुख तथा प्राचीन है, जिसका उल्लेख मानस खंड में मिलता है। बालेश्वर मंदिर देखिए, ये बालेश्वर मंदिर, एक बालेश्वर मंदिर तो यहाँ पर आता है हमें जो मिलता है, चंद्र राजा ने इसका निर्माण करवाया था। एक बालेश्वर मंदिर देखिए और आता है जिसका निर्माण चंपावत में बानर राज बाली द्वारा भी बालेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया गया था। तो दो हमको बालेश्वर मंदिरों का यहाँ पर उल्लेख मिलता है। तो यहाँ पर से देखिए आपसे एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे ही पूछेगा कि बालेश्वर का मंदिर कहाँ पर है, बस इतना पूछेगा। तो आपको याद रखना है बालेश्वर का मंदिर कहाँ पर हो जाएगा, चंपावत में। बाकी इसके निर्माण को लेकर क्वेश्चन ज़्यादा नहीं बनेगा। हाँ, निर्माण में आपसे जगन्नाथ मिस्त्री का नाम पूछ सकता है, और एक बालेश्वर मंदिर बानर राज बाली के द्वारा भी यहाँ पर इसका निर्माण करवाया गया था। तो ये आपको याद रखना है। हालांकि ऐसे प्रश्न बहुत कम बनते हैं। अगर आपसे पूछ ले कि चंपावत का बालेश्वर मंदिर का निर्माण, मतलब प्राचीन से प्राचीन अगर आपसे बात पूछ लेगा तो बानर राज बाली आपको ऑप्शन में दे सकता है। दो बालेश्वर मंदिरों का यहाँ पर हमको उल्लेख मिलता है। फिर देखिए पाताल रुद्रेश्वर महादेव मंदिर कहाँ पर है, तो ये भी चंपावत में ही है। क्रांतेश्वर मंदिर कहाँ पर है, इसको देखिए कुर्मापद या कानदेव के नाम से भी जानते हैं। क्रांतेश्वर मंदिर कहाँ पर हो जाएगा, चंपावत में। नागनाथ का प्राचीन मंदिर कहाँ पर है, तो नागनाथ का प्राचीन मंदिर कहाँ पर हो जाएगा, चंपावत में। फिर देखिए अगला आता है ग्वाल देवता या गोलू देवता। कई बार दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है ग्वाल देवता को लेकर या गोलू देवता को लेकर। तो गोलू देवता का मूल स्थान चंपावत शहर का गोरिल चौल नामक स्थल है, जहां इनके धड़हीन शीर्ष की पूजा होती है। ध्यान से सुनेंगे, जो ग्वाल देवता का मंदिर कहाँ पर रहेगा? चंपावत के गोरिल चौड़, यानी कि चंपावत ही हम लोग मान लेते हैं, गोरिल चौड़ आप लोग छोड़ दीजिए समझने के लिए। चंपावत में जो गोलू देवता का जो मंदिर है वहाँ पर इनके धड़हीन शीर्ष की पूजा की जाती है। ये मैंने यहाँ पर क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि देखिए उत्तराखंड में जो गोलू देवता के मंदिर है वो हमको तीन चार जगह पर हमको देखने को मिलते हैं। मुख्यतः हम लोग बात कर रहे हैं जहाँ पर प्रसिद्ध हैं। देखिए पहला आता है कहाँ पर, चितई। चितई कहाँ पर आता है? अल्मोड़ा में। चितई में गोलू देवता का बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है। उसके बाद ही घोड़ाखाल में आता है। घोड़ाखाल, देखिए घोड़ाखाल वैसे दो हैं उत्तराखंड में, एक घोड़ाखाल अल्मोड़ा में भी है, लेकिन जो घोड़ाखाल प्रसिद्ध है वो है नैनीताल जनपद का घोड़ाखाल बहुत ही प्रसिद्ध है। यहाँ पर भी गोलू देवता का एक मंदिर है। उसके बाद देखिए जब मैं आपको पौड़ी जनपद पढ़ा रहा था तो मैंने वहाँ पर आपको पढ़ाया था कंडोलिया देवता। कंडोलिया देवता, कंडोलिया देवता का मंदिर कहाँ पर था? पौड़ी में था। तो जो कंडोलिया जो देवता हैं ये गढ़वाल क्षेत्र में पौड़ी में इनका मंदिर है और ये गोलू देवता का ही एक नाम, मतलब गोलू देवता का ही मंदिर है, लेकिन इनको वहाँ पर कंडोलिया देवता के नाम से जाना जाता है। कहाँ पर? पौड़ी जनपद में। पौड़ी जनपद में जो गोलू देवता का जो मंदिर है, जो मंदिर है उसको कंडोलिया देवता के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर देखिए चारों नाम आपको याद रखना पड़ेगा। अगर देखिए कभी कभी एग्जाम में कैसे क्वेश्चन कैसे क्वेश्चन बनता है, चितई कहाँ है, ये चितई का मंदिर किसके लिए प्रसिद्ध है, चितई कहाँ पर है? अल्मोड़ा में। और किसके लिए प्रसिद्ध है? गोलू देवता के लिए प्रसिद्ध है। घोड़ाखाल में किसका मंदिर है? तो गोलू देवता का मंदिर है। और देखिए जो कंडोलिया देवता का जो मंदिर है पौड़ी गढ़वाल में, ये मतलब पूछ लेगा किस देवता से संबंधित है, तो देखिए यहाँ पर ग्वाल देवता यानी कि गोलू देवता से संबंधित है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। ये ऐसे करके दोस्तों यहाँ से एग्जाम आपको फंसाया जा सकता है। या जो ऐसे पूछ लेगा कंडोलिया देवता का जो गोलू देवता का जो मंदिर है कंडोलिया में, या कंडोलिया देवता का ऐसे घुमा फिरा के आपसे पूछ लेगा कहाँ पर है, पौड़ी में, तो ये सब बात ना आपको याद होनी चाहिए। चलिए ठीक है, फिर देखिए इनको देखिए जो गोलू देवता है ना, इनके अनेक नाम है, जैसे ग्वेल, ग्वाल, गोलू, गोरिया या भन भनरिया। तो इनके ये कुछ अन्य नाम हमको और मिलते हैं। तो यहाँ से जो भी नाम आपको एग्जाम में पूछ ले समझ लेंगे कि गोलू देवता की बात हो रही है। फिर देखिए इनको न्याय के देवता, अगर मैं बात करूं गोलू देवता से संबंधित एग्जाम में सर्वाधिक सर्वाधिक जब पूछा जाने वाला प्रश्न है या जो पूछा गया है तो यहीं से पूछा गया है गोलू देवता किस लिए प्रसिद्ध हैं, तो इनको न्याय के देवता के रूप में जाना जाता है। सर्वाधिक जो मत प्रचलित है इनके बारे में न्याय के देवता के रूप में। अगर आप लोग चितई जाएंगे कभी अल्मोड़ा में तो वहाँ पर आप लोग देखेंगे कई सारे स्टाम्प, कई सारे चिट्ठियाँ, कई सारे पत्र वहाँ पर आपको टंगे हुए मिलेंगे। ऐसा कहा जाता है कि जिसकी किसी कोई भी शिकायत हो, कोई न्याय पाने की इच्छा से वहाँ मंदिर में जाता हो तो एक स्टाम्प पे या फिर किसी कागज़ पे वहाँ पर अपना मैटर लिखता है और उसको क्या करता है वहाँ पर मंदिर में टांग आता है। बाद में ऐसे ऐसी ऐसी मतलब ऐसी ऐसी बातें वहाँ पर हैं, आप लोग जाएंगे तो आपको साक्षात दिख जाएगा। तो इसीलिए गोलू देवता को न्याय के देवता के रूप में जाना जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे।
फिर देखिए अगला आता है घटोत्कच, घटोत्कच का मंदिर या घटकू का मंदिर। देखिए ये घटकू आपको इंपॉर्टेंट है, घटकू आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। घटकू का मंदिर या घटोत्कच का मंदिर कहाँ पर रहेगा? चंपावत में, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। फिर देखिए घटकू की बीड़ी नाम से इस मंदिर में एक सुरंग है। जो घटोत्कच मंदिर है यहीं पर घटकू की बीड़ी नाम से एक सुरंग है। तो अगर ऐसे पूछ ले घटकू की बीड़ी नाम से एक सुरंग कहाँ पर है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? चंपावत जनपद में। फिर देखिए लड़ीधुरा मंदिर कहाँ पर है? देखिए लड़ीधुरा मंदिर कहाँ पर हो जाएगा? चंपावत में। इसे पद्मा देवी नाम से भी जाना जाता है। तो पद्मा देवी का मंदिर पूछ ले या लड़ीधुरा मंदिर पूछ ले, कहाँ पर होंगे? चंपावत में। फिर देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट हिंगला देवी मंदिर, हिंगला देवी मंदिर कहाँ पर हो जाएगा? चंपावत में। झूठा मंदिर कहाँ पर हो जाएगा? चंपावत में। देखिए तो झूठा मंदिर है ना, जैसे ही आप लोग पूर्णागिरी में प्रवेश करेंगे, जो पूर्णागिरी का जो मुख्य द्वार है, जहाँ से एक एंट्री शुरू होती है पूर्णागिरी की, जहाँ से मतलब जहाँ से मार्ग शुरू होता है, तो वहीं पर बगल में ही बिल्कुल जैसे ही आप लोग गेट से नीचे उतरेंगे तो वहीं पर है एक झूठा मंदिर, उसकी लंबी कहानी है। और हिंडी हिडिंबा देवी का मंदिर से ये सब कहाँ पर हो जाएंगे? चंपावत में। मोस्ट इंपोर्टेंट मंदिर है दोस्तों चंपावत जनपद के, बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं। तो हिंगला देवी मंदिर, झूठा मंदिर, हिडिंबा देवी का मंदिर चंपावत में। खेती खान का सूर्य मंदिर मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिए उत्तराखंड में कम से कम सात आठ हमको सूर्य मंदिर देखने को मिलते हैं, करीब नहीं थोड़ी आठ नौ दस तक लगभग सूर्य मंदिर देखने को मिलते हैं। वो जिस जिस जनपद में थे मैंने आपको उस उस जनपद में कराए हैं। तो खेती खान का सूर्य मंदिर चंपावत में है और एक रमक सूर्य मंदिर कहाँ पर हो जाएगा? पाटी चंपावत में। जो खेती खान सूर्य मंदिर है ये कहाँ पर है? लोहाघाट में है। और जो रमक सूर्य मंदिर है कहाँ पर है? पाटी चंपावत में। तो खेती खान और रमक सूर्य मंदिर किस जनपद में रहेंगे? चंपावत जनपद में। बाराही मंदिर देवीधुरा, देखिए पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको देवीधुरा के बारे में पढ़ाया था, सब कुछ पढ़ा चुका हूँ देवीधुरा के बारे में। बगवाल मिला था, कैसे कैसे होता है, सब कुछ पूरी डिटेल से आपको देवीधुरा के बारे में मैंने वहाँ से आपको पढ़ाया था। बस आपको यहाँ पर ये याद रखना है कि बाराही देवी का मंदिर या बाराही मंदिर कहाँ पर है? देवीधुरा चंपावत में। अखिल तारिणी मंदिर मोस्ट इंपोर्टेंट है। आदित्य मंदिर, हरेश्वर मंदिर कहाँ पर रहेंगे? चंपावत में। फिर देखिए झूमाधुरी का मंदिर, भागेश्वर महादेव मंदिर सब कहाँ पर हो जाएंगे? चंपावत में। गुरना माई मंदिर, ताड़केश्वर मंदिर, देखिए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ भी है, ताड़केश्वर मंदिर एक पौड़ी में भी है। तो गुरना माई मंदिर, तारकेश्वर मंदिर, ऋषेश्वर मंदिर, झूमा देवी मंदिर, सुग्रीवेश्वर महादेव मंदिर और रणकुची देवी मंदिर कहाँ पर हो जाएंगे? चंपावत में। रिखेश्वर महादेव मंदिर चंपावत में। चामू या चौमुह देवता मंदिर इंपॉर्टेंट है, ये, ये जो ये देवता है चामू या चौमुह देवता का मंदिर, ये मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। ये देखिए पशु रक्षक देवता हैं। कभी कभी दोस्तों ऐसे क्वेश्चन पूछ, पूछे जाते हैं एग्जाम में, चामू या चौमुह देवता कैसे देवता हैं, तो आपके सामने चार ऑप्शन रहेंगे, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? ये पशुओं के या पशुओं के रक्षक देवता हैं, ऐसे करके आपको याद रखना है। फिर देखिए अगला आता है रमकादित्य मंदिर और श्री कालचक्र नौमाना मंदिर, ये भी कहाँ पर हो जाएंगे? चंपावत जनपद में। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे।
फिर देखिए अगला आता है एडी फटकशिला मंदिर। एडी के जो मंदिर हैं उत्तराखंड में, जो एडी देवता हैं बहुत ही प्रसिद्ध देवता हैं और बहुत शक्तिशाली इनको माना जाता है। एडी फटकशिला मंदिर और चमदेवल का सूर्य मंदिर और कड़ाई देवी मंदिर सब कहाँ पर जाएंगे? चंपावत में। फिर देखिए मीठा रीठा साहिब गुरुद्वारा, ये भी मैंने आपको पिछली वाली वीडियो में बहुत डिटेल से पढ़ाया था कि कब गुरुद्वारे का निर्माण होता है, कौन से सिख गुरु यहाँ पर आए थे, सब कुछ मैं मीठा रीठा साहिब के बारे में आपको पिछली वाली वीडियो में जो चंपावत का हमारा फर्स्ट पार्ट आया था वहाँ से आपको बता चुका हूँ। यहीं पर जोड़ मेला भी लगता है एक, तो ये सब कुछ पहले ही आपको मैं करा चुका हूँ। तो मीठा रीठा साहिब कहाँ रहेगा? चंपावत में। फिर देखिए ब्यानधुरा एडी देवता मंदिर, जो ब्यानधुरा एडी देवता मंदिर कहाँ पर हो जाएगा? चंपावत में। यहाँ पर से आपको याद रखना है धनुष बाण के लिए देवता प्रसिद्ध हैं, धनुष बाण के लिए प्रसिद्ध देवता है कौन से? ब्यानधुरा एडी देवता मंदिर। फिर देखिए नरसिंह देवता का मंदिर कहाँ पर है? चंपावत में। मायावती आश्रम, देखिए पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको मायावती आश्रम पढ़ाया था तो वहाँ पर से एक टॉपिक छूट गया था, वहाँ पर ये ऐड कर लेना। मायावती आश्रम को अद्वैत आश्रम के नाम से भी, अद्वैत आश्रम के नाम से भी जाना जाता है। फिर देखिए एक आती है पाताल रुद्रेश्वर गुफा, इंपॉर्टेंट है। देखिए ये चंपावत में है, इसके बारे में एक ऐसा तथ्य है कि, कि एक बालक था जिसको स्वप्न आता है कि यहाँ पर कोई गुफा है, तो बच्चा जैसे ही उसको सपना आता है तो अपने घर वालों को बताता है, तो जैसे जैसे उसने सपना देखा उसी डायरेक्शन में वो लोग वहाँ पर जाते हैं तो वहाँ पर देखते हैं एक गुफा उनको मिलती है। तो एक, एक स्वप्न में इसकी खोज की गई थी सपने में किसी बालक के द्वारा, तो ये सपना उसको दिखा होगा और जब उसने अब जहाँ जहाँ जैसा जैसा सपने में देखा होगा यहाँ यहाँ से जाना है, रास्ता दिखाया उसने, तो इस गुफा की खोज इस प्रकार से होती है। पाताल रुद्रेश्वर गुफा चंपावत में है और खोज कब होती है? उन्नीस सौ तिरानवे में। डेट इंपॉर्टेंट रहेगी, आपसे पूछी जा सकती है। सरोवर गुफा और गोठ पड़िया गुफा, दो गुफाएं यहाँ पर छोटी छोटी और हैं, सरोवर गुफा और गोठ पड़िया गुफा। चलिए ठीक है। फिर देखिए हम लोग बात कर लेते हैं जो चंपावत जनपद में जो तालें हैं या झीलें हैं उनके बारे में, ज़्यादा नहीं है। देखिए एक आता है श्यामला ताल, या कहीं कहीं आपको श्याम ताल भी ऐसे देखने को मिलेगा, श्यामला ताल या श्याम ताल। तो ये देखिए उन्नीस सौ चौदह में स्वामी विवेकानंद के शिष्य विरजानंद के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। कहीं कहीं पर ऐसा लिखा गया है कि उन्नीस सौ चौदह में स्वामी विवेकानंद के शिष्य थे विरजानंद ने इसकी स्थापना की थी। वैसे अधिकांश क्वेश्चन यही बनता है कि श्यामला ताल कहाँ पर है, तो आपको याद रखना है चंपावत में। इस झील के तट पर विवेकानंद आश्रम है तथा इसी झील के, के निकट प्रसिद्ध झूला मेला लगता है। ये दोस्तों दोनों क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है कि विवेकानंद जो आश्रम है वो किस झील के किनारे है चंपावत में, तो श्यामला ताल आपको याद रखना है। और श्यामला ताल किस लिए प्रसिद्ध है, तो वहाँ पर विवेकानंद आश्रम है, उसी के साथ में देखिए यहाँ पर झूला मेला लगता है। झूला मेला चंपावत के किस झील के किनारे लगता है, तो श्यामला ताल के किनारे लगता है। और जो श्यामला ताल है इसमें सफ़ेद कमल के पुष्प भी खिलते हैं, ये भी आपको याद रखना है। जो श्यामला ताल रहेगा इसमें सफ़ेद कमल के पुष्प भी खिलते हैं। विवेकानंद आश्रम पिछली वाली वीडियो में हम लोग पढ़ चुके हैं, दोबारा इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। फिर देखिए स्वामी ताल, सूखा ताल, ये सब कहाँ पर हो जाएंगे?
तो स्वामी ताल और सूखा ताल कहाँ पर है? चंपावत में। देखिए यहाँ पर से ध्यान देने वाली बात और है, जो सूखा ताल रहेगा एक नैनीताल जनपद में भी है। एक आता सुखताल, सुखताल कहाँ पर है? चमोली में। सब कुछ आपको चमोली वाले जनपद में मैंने आपको ये बताया था। तो स्वामी ताल और सूखा ताल चंपावत में, और एक सूखा ताल आपका यहाँ पर भी नैनीताल जनपद में भी देखने को मिलता है। झल ताल या सूप ताल, देखिए यहाँ पर से दो नाम एक ही, एक ही नाम है, मतलब एक ही झील के दो नाम है, एक ही ताल के दो नाम है। झल ताल पूछ लेगा या सूप ताल आपसे पूछ लेगा, तो ये कहाँ पर रहेंगे झल ताल या सूप ताल? ये रहेगा चमोली, यो चंपा नहीं, ये जो, ये जो रहेगा ना चमोली में रहेगा। जो चमोली वाला डिस्ट्रिक्ट मैंने आपको पढ़ाया था तो वहाँ पर से ये छूट गया था आपका झलताल ये वाला, इसको आपको वहाँ पर ऐड कर लेना है। तो शायद मैंने चमोली जनपद में ही आपको नहीं लिखवाया था, तो आप लोग लिख लेंगे कि झलताल या सूपताल कहाँ पर है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? चमोली जनपद में। फिर देखिए झिलमिल ताल कहाँ पर है? झिलमिल ताल चमोली में है। कई बार दोस्तों एग्जाम आ भी चुका है। इसकी आकृति कैसी है? गोल। अब देखिए मैं आपके लिए क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ, देखते हैं आप इसका उत्तर बता पाते हैं कि नहीं बता पाते हैं कि नागताल कहाँ पर है, नागताल कौन से जनपद में आता है। तो इसका उत्तर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है कि नागताल कहाँ पर है उत्तराखंड में। चलिए ठीक है, फिर देखिए, चलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नागताल, आप लोग देखते रहें कि नागताल कहाँ पर है और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दें। फिर देखिए झिलमिल ताल कहाँ पर है, इसकी आकृति गोल है। ये भी दोस्तों क्वेश्चन आ चुका है कि इनमें से किस ताल की आकृति गोल है, तो झिलमिल ताल की आकृति गोल है। एक आता है रुद्रप्रयाग का भैंक ताल, उसकी आकृति कैसी थी? अंडाकार। लेकिन झिलमिल ताल की आकृति कैसी है? इसकी आकृति गोल है। कोली ढेक झील कहाँ पर है? तो चंपावत में निर्मित की जा रही है, इंपॉर्टेंट रहेगा। कोली ढेक झील कहाँ पर रहेगी? चंपावत में। राज्य का सबसे कम ग्राम पंचायत वाला जिला कौन सा है? चंपावत, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। राष्ट्र का, राष्ट्र का नहीं, राज्य का सबसे कम ग्राम पंचायतों वाला जिला कौन सा रहेगा? चंपावत। रुकमणी नौला कहाँ पर है? रुकमणी नौला कहाँ पर होएगा, हो जाएगा? चंपावत में। हिडिंबा आश्रम कहाँ पर है? चंपावत में। फिर देखिए गोल चौड़ किला, ये कहाँ पर रहेगा? चंपावत में। चंपावत में स्थित रणशिला को भीमशिला भी कहा जाता है, नोट करेंगे। चंपावत में जो स्थित रणशिला है, जो देवीधुरा में रणशिला थी, उसको भीमशिला भी कहा जाता है। रानी का चबूतरा, रानी का चबूतरा नामक स्थल कहाँ पर है? चंपावत में। सेनानी पार्क कहाँ पर है? तो सेनानी पार्क जो रहेगा खेतीखान में रहेगा, खेतीखान चंपावत में। कभी कभी दोस्तों ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है खेती खान कहाँ पर है, तो खेती खान कहाँ पर रहेगा? चंपावत में। ये देखिए जो सेनानी पार्क की जो स्थापना की गई है वो हर्षदेव औली की स्मृति में यहाँ पर की गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो चंपावत में जो सेनानी पार्क है वो किससे संबंधित रहेगा? हर्षदेव औली से यह संबंधित रहेगा, खेती खान चंपावत में। फिर देखिए माउंट एबट या एबॉट कहाँ पर है? चंपावत में है, ये मैंने आपको पहले ही बता रखा है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। माउंट एबट कहाँ पर है? चंपावत में। और दोस्तों क्वेश्चन आ भी चुका है। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे।
फिर देखिए कुछ जल विद्युत परियोजनाएं यहाँ पर हमको देखने को मिलती हैं। देखिए जैसे कि टनकपुर परियोजना चंपावत में है, शारदा नदी पर। शारदा नदी को काली नदी भी कहते हैं, तो हो सकता है काली नदी आपका ऑप्शन में हो या शारदा नदी हो, कुछ भी आपको मिल जाए आपको उसी में आंसर टिक करना है। उन्नीस सौ तिरानवे से कार्यरत है, कौन सी? टनकपुर परियोजना। फिर आती है गौरी गंगा टू परियोजना। देखिए एक गौरी गंगा प्रथम आती है, शायद मैंने आपको पिथौरागढ़ जनपद में पढ़ाया था, नहीं पढ़ाया था, मुझे ध्यान नहीं आ रहा। एक गौरी गंगा प्रथम परियोजना आती है, गौरी गंगा, गौरी गंगा फर्स्ट, जो कि गोरी नदी पर पिथौरागढ़ जनपद में थी। और एक आती है गौरी गंगा टू परियोजना, ये चंपावत में है गोरी नदी पर। हालांकि ऐसे क्वेश्चन बनते नहीं है जहाँ पर से दो परियोजना एक ही जनपद में अलग अलग थोड़ा सा डिफरेंस होता है ना नामों में, तो वहाँ पर थोड़ा संशय सा रहता है, बरकरार रहता है, तो ऐसे क्वेश्चन वैसे कम बनते हैं, फिर भी नोट कर लेंगे। गौरी गंगा जो टू परियोजना रहेगी वो कहाँ रहेगी? चंपावत में गोरी नदी पर। शारदा नहर देखिए कहाँ पर है, शारदा नहर चंपावत के बनबसा से निकल निकाली गई है। ये क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट है। जो शारदा नहर है, जो शारदा नहर रहेगी इसको कहाँ से निकाला गया है, नोट कर लेंगे। शारदा नहर को चंपावत के बनबसा से निकाला गया है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, शारदा नहर को कहाँ से निकाला गया है? चंपावत के बनबसा से। चलिए ठीक है। फिर देखिए इसका निर्माण उन्नीस सौ अट्ठाईस में होता है और किसमें, किस नदी पर है? काली नदी पर। चलिए ठीक है, फिर देखते हैं आगे। पंचेश्वर बांध परियोजना उन्नीस सौ छियानवे की भारत नेपाल की संधि के अनुरूप पाँच हज़ार चालीस मेगावाट की यह परियोजना काली नदी पर बनाई जा रही है। देखिए पिछली वाली वीडियो जो हमारी पिथौरागढ़ जनपद की आई थी तो वहाँ पर भी मैंने आपको इसके बारे में बताया था। जो ये परियोजना रहेगी वैसे तो इसका अधिकांश भाग चंपावत में रहेगा, लेकिन कुछ हिस्सा इसका नेपाल में भी आएगा और ये पिथौरागढ़ के बॉर्डर को भी स्पर्श करेगा, इसलिए मैंने वहाँ पर से पिथौरागढ़ जनपद में इसको लिख दिया था। कुछ ना कुछ हिस्सा इसका पिथौरागढ़ जनपद का जो बॉर्डर है उसको भी स्पर्श करेगा। तो पंचेश्वर बांध जो वैसे परियोजना रहेगी वो चंपावत जनपद में ही इसका उत्तर आएगा। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि जब पंचेश्वर बांध परियोजना है उत्तराखंड के किस जनपद से संबंधित है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? चंपावत जनपद से। और किस देश के साथ अगर ऐसा पूछ ले तो भारत और नेपाल। अगर आपके सामने राज्य दे दे तो उत्तराखंड और नेपाल, अगर आपसे जिला दे दे तो चंपावत और नेपाल, ऐसे करके आपको याद रखना है। फिर देखिए और इसका ये मेगावाट याद रख लेंगे, पाँच हज़ार चालीस मेगावाट। देखिए बहुत बड़ी मेगावाट यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं, बहुत बड़ा मेगावाट यहाँ पर से एक प्रकार देख सकते हैं। जो टिहरी मेगा, जो टिहरी बांध है उसका, उससे भी देख लीजिए दुगनी तिगनी यहाँ पर आ रही है, दुगनी एक एक प्रकार से हम लोग मान सकते हैं। तो इस प्रकार से इंपॉर्टेंट रहेगी। सप्तेश्वर जल विद्युत परियोजना, अभी देखिए पंचेश्वर बांध परियोजना बनी नहीं है, ये अभी बनी नहीं है, इस पर कार्य चल रहा है। उन्नीस सौ छियानवे आप लोग याद रखेंगे कि पंचेश्वर बांध परियोजना के लिए भारत और नेपाल के बीच में संधि कब होती है, तो ये होती है उन्नीस सौ छियानवे में। शारदा नदी ऑप्शन में आ जाए या काली नदी ऑप्शन में आ जाए तो घबराएंगे नहीं, जो आपको ऑप्शन में दिख रहा है वही उत्तर आप लोग लगा देंगे। सप्तेश्वर जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है, तो शारदा नदी पर है, कहाँ पर? चंपावत जनपद में। गोरी डैम कहाँ पर है, तो ये भी चंपावत जिले में ही है। चलिए ठीक है।
फिर देखिए अगला आता है संगम स्थल। कौन कौन से संगम स्थल हैं? पंचेश्वर देखिए कहाँ पर है, काली और सरयू नदी का संगम पर है चंपावत में। गढ़ मुक्तेश्वर मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा संगम से संबंधित। पहला तो क्वेश्चन यही बन जाएगा कि गढ़ मुक्तेश्वर कहाँ पर है। एक देखिए मुक्तेश्वर आता है, मुक्तेश्वर बहुत ही खूबसूरत जगह है और बहुत ही ठंडी जगह भी है, बहुत सुकून और प्राकृतिक दृष्टि से बहुत सुंदर है। फलों, फल यहाँ पर बहुत ही मतलब खुमानी हो गया, पुलम, खुमानी, सेब, मतलब जो शीतोष्ण जो फल होते हैं ना भरपूर मात्रा में यहाँ पर होता है मुक्तेश्वर। बहुत ही अच्छी जगह है, ठंडक भरी जगह है, बिल्कुल मज़ा आता है बिल्कुल। अगर आप लोग कभी आएंगे कुमाऊं क्षेत्र में, कोई गढ़वाल से घूमने आए तो आप लोग बिल्कुल आइए मुक्तेश्वर में, बहुत अच्छी जगह है। तो मुक्तेश्वर एक आता है नैनीताल जनपद में और गढ़ मुक्तेश्वर कहाँ पर रहेगा? चंपावत जनपद में। तो ये दोनों स्थान में थोड़ा कंफ्यूजिंग है, तो इसलिए इनको ऐसे याद रखेंगे, मुक्तेश्वर नैनीताल में और गढ़ मुक्तेश्वर चंपावत में। तो जो गढ़ मुक्तेश्वर में देखिए काली और लोहावती नदी का संगम होता है, याद रखना है आपको। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। फिर देखिए सीताकुंड कहाँ पर है? सीताकुंड कहाँ पर रहेगा? चंपावत में। और चंपावत में चाय उत्पादन के लिए फैक्ट्रियाँ भी हैं। कभी-कभी दोस्तों ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं कि किस किस जनपद में चाय उत्पादन की फैक्ट्रियाँ हैं। चंपावत में है, कौसानी में है, अल्मोड़ा में है, नैनीताल जनपद में है। वैसे जो चाय की जो फैक्ट्री रहेंगी वो पर्वतीय क्षेत्रों में ही रहती हैं। चलिए ठीक है। फिर देखिए कुर्मशिला, फटकशिला, भीमशिला, रणशिला, बाराहीशिला, ये सब कहाँ पर रहेंगी? चंपावत जनपद में। इंपॉर्टेंट हैं सारी की सारी। कुर्मशिला, फाटकशिला, भीमशिला, रणशिला और बाराहीशिला कब सब कहाँ पर हो जाएंगे? चंपावत में। फिर देखिए देवीधुरा अल्मोड़ा नैनीताल व चंपावत की सीमा पर स्थित है। देखिए देवीधुरा की हम लोग बात करते हैं तो देवीधुरा जो रहेगा हमारा वो अल्मोड़ा, नैनीताल व चंपावत की सीमा पर रहेगा। अगर क्वेश्चन ऐसा बनता है कि देवीधुरा किस जनपद में है तो देवीधुरा किस जनपद में रहेगा? चंपावत जनपद में। अगर ऐसा क्वेश्चन बन जाता है, आपके सामने चार ऑप्शन रहेंगे, बताइए इनमें से कौन सी जगह है अल्मोड़ा, नैनीताल और चंपावत की सीमा पर है, तो अल्मोड़ा, नैनीताल और चंपावत की सीमा पर देवीधुरा आता है। वैसे देवीधुरा अगर आपसे पूछ ले किस जनपद में है तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? चंपावत में, क्योंकि देवीधुरा का जो पूरा हिस्सा आता है ना वो, वो पूरा नैनीताल, वो पूरा चंपावत में ही आता है। बस जो बॉर्डर जो टच करते हैं अल्मोड़ा और नैनीताल के, वो देवीधुरा को टच करते हैं। फिर देखिए विवेकानंद जी से संबंधित प्रसिद्ध मायावती आश्रम से कौन सी पत्रिका का प्रकाशन होता था? पिछली वाली वीडियो में आपको पढ़ा चुका हूँ ये मायावती आश्रम, तो वहाँ से ये क्वेश्चन दोस्तों हमारा छूट गया था और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहूँगा आने वाले एग्जाम के लिए। विवेकानंद जी से संबंधित जो प्रसिद्ध मायावती आश्रम था चंपावत जनपद में, वहाँ से एक पत्रिका का प्रकाशन होता था और उस पत्रिका का नाम क्या है? देखिए प्रबुद्ध भारती पत, प्रबुद्ध, प्रबुद्ध भारत पत्रिका। नोट कर लेंगे इसको, प्रबुद्ध भारत पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता था? तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? मायावती आश्रम चंपावत से। चलिए ठीक है। फिर देखिए एक टलकपुर नाम प्राचीन नाम है, किसका नाम रहेगा? तो टलकपुर प्राचीन नाम किसका रहेगा? टनकपुर का। लोहनगरी उपनाम किसका है? तो लोहनगरी उपनाम किसका है? लोहाघाट का। फिर देखिए सबसे कम अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो चंपावत रहेगा। और सबसे अधिक कौन सा रहेगा? हरिद्वार रहेगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आते रहते हैं। सबसे कम अनुसूचित जाति। सबसे कम सूक्ष्म लघु व मध्यम उद्योग वाला जिला कौन सा है? चंपावत। और सबसे अधिक सूक्ष्म लघु व मध्यम उद्योग वाला जिला कौन सा रहेगा? हरिद्वार। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे।
फिर देखिए मिनी फूड पार्क राज्य में कहाँ है? तो मिनी फूड पार्क राज्य में कहाँ पर है? चंपावत में है, याद रखेंगे। फिर देखिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पर है? तो ये टनकपुर में है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, देखिए यहाँ पर से एक क्वेश्चन नोट कर लेंगे, भारत का मिसाइल मैन किसे कहा जाता है? भारत का मिसाइल मैन किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है अब्दुल कलाम को। तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पर रहेगा? टनकपुर जनपद, तो टनकपुर में। टनकपुर कहाँ आता है? चंपावत जनपद में। जनपद अगर आपसे पूछ ले, अगर ऐसे पूछ ले कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्रौद्योगिकी संस्थान किस जनपद में है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? चंपावत में है। किस शहर में है? तो टनकपुर में है। चलिए ठीक है। फिर देखिए चंद शासक इंद्रचंद ने चंपावत में रेशम का कारखाना स्थापित किया था। रेशम बुनकरों को पटुए कहा जाता था। जब हम लोग चंदवंश से पढ़ रहे थे तो वहाँ पर से मैंने आपको, जब मैं आपको इंद्रचंद पढ़ा रहा था तो मैंने वहाँ पर से आपको ये बताया था कि इंद्रचंद ने सर्वप्रथम कुमाऊं वाले क्षेत्र पर और सबसे पहले हम लोग कह सकते हैं रेशम का कारोबार या रेशम का कारखाना इसने यहाँ पर स्थापित किया था। अब जो रेशम बुनकर थे उन रेशम बुनकरों को वहाँ पर से मैंने आपको ये नहीं लिखवाया था जो रेशम बुनकर थे उनको क्या कहा जाता था, तो उसमें नोट कर लेंगे या नया नोट कर लेंगे, उन रेशम बुनकरों को क्या कहा जाता था, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? पटुए। चलिए ठीक है। अब देखिए वहाँ पर से एक प्रथा थी, पटरंग वाली प्रथा, ऐसा कहा जाता था रेशम से संबंधित कुछ भी झूठ बोलो, जितना झूठ बोलोगे उतना ही अधिक मात्रा में रेशम का उत्पादन होगा। तो ऐसी पटरंग वाली प्रथा कुछ ऐसी उसमें विद्यमान थी। अगर आपसे एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछ ले कि पटरंग वाली प्रथा का संबंध किससे था, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? ये रेशम से संबंधित हो जाएगा, मतलब झूठ बोलने वाली एक प्रथा थी। एक क्वेश्चन दोस्तों, जो इंद्रचंद ने जैसे कि रेशम का यहाँ पर कारखाना स्थापित किया तो इसके लिए रेशम के कीड़े चाहिए होते हैं, तो इन कीड़ों को उसने कहाँ से मंगाया था? तो चीन से मंगाया था। नेपाल से होते हुए भारत में आते हैं, तो ये मंगाए कहाँ से गए थे? चीन से मंगाए गए थे। ये क्वेश्चन दोस्तों शायद एग्जाम में आ भी चुका है, तो नोट भी कर लेंगे इसको, हालांकि पहले भी आपको यहाँ पढ़ा चुका हूँ, तो आपको पता होना चाहिए ये कहाँ से मंगाए थे, चीन से। फिर देखिए कुमाऊं का चेरापूंजी, कुमाऊं का चेरापूंजी किसे कहा जाता है? सूखी ढांक। हम लोग बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ कुमाऊं के चेरापूंजी की, तो किसी किसी किताब में देखने को मिलता है ये कुमाऊं का चेरापूंजी किसे कहा जाता है? सूखी ढाक को। और देखिए वर्तमान में इसको ब्रजनगर कहा जाता है, किसको? सूखी ढाक को। सूखी ढांक चंपावत में है। देखिए यहाँ पर से क्वेश्चन नोट करेंगे, सूखी ढांक चंपावत से, यानी कि सूखी ढांक जो चंपावत है, सूखी ढांक से मोरनोला, मोरनोला कहाँ पर पड़ता है? अल्मोड़ा में। तो सूखी ढांक से मोरनोला तक तत्कालीन कमिश्नर चार्ल्स सेरिंग ने एक सड़क बनवाई जिसे सेरिंग सड़क भी कहते हैं या सेरिंग रोड भी कहते हैं। तो क्वेश्चन अगर पूछ ले जो कमिश्नर चार्ल्स सेरिंग ने जो एक सड़क बनाई थी जिसको सेरिंग सड़क कहते हैं, ये कहाँ से कहाँ तक जाती है? तो सूखी ढांक चंपावत से मोरनोला अल्मोड़ा तक, तो ये आपको पता होना चाहिए। फिर देखिए एक स्थान आता है मुगलगढ़ी। मुगलगढ़ी कहाँ पर है? चंपावत में है। मुगल से संबंधित कुछ यहाँ पर तथ्य देखने को मिलते हैं, कुछ यहाँ पर अवशेष देखने को मिलते हैं इस स्थल पर, इसलिए इस स्थल का नाम क्या है? मुगलगढ़ी। और एक सेनापन नदी आती है, ये कहाँ पर हो जाएंगे? चंपावत में। वैसे नदियों वाला चैप्टर हमारा भी छूटा हुआ है, जल्द ही उसको भी हम लोग कवर करेंगे। तो मुगलगढ़ी इंपॉर्टेंट नाम है, मुगलगढ़ी कहाँ पर है? चंपावत में। तो दोस्तों चंपावत जनपद भी आपका समाप्त हुआ। अब, अब आपके दो जनपद और बचते हैं, कौन कौन से? एक बचता है नैनीताल और एक बचता है उधम सिंह नगर। जल्द ही समाप्त हो जाएंगे, चार तीन चार वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा और आएंगी और आपका ये सब समाप्त हो जाएगा जिला सीरीज। तो दोस्तों हमेशा की तरह एक बात कहूँगा, Facebook page से हमारे जुड़ जाइए आप, नई नई जानकारी वहाँ से काफ़ी सारी जानकारियाँ मैं वहाँ से आपको अपडेट करता रहता हूँ। और देखिए साथ में व्हाट्सअप नंबर मैंने आपको दिया हुआ है, कुछ भी आपको जानकारी लेनी हो, कुछ पूछना हो, कुछ शेयर करना हो तो आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं। और देखिए वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए ताकि मुझे पता लगता रहे आपको वीडियो पसंद आ रही है, और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया कीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर किया कीजिए ताकि जो भी नई वीडियो चैनल पर अपलोड होती है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।